सो फ्रेंड, शुरू करते हैं आज की video. Yesterday my friend threw a party, यानी कि कल मेरे दोस्त ने एक पार्टी रखी। Yesterday my friend threw a party, कल मेरे एक दोस्त ने एक पार्टी रखी। And he insisted that I attend as well, और उसने जिद की कि मैं भी उसे अटेंड करूं, यानी मैं भी पार्टी में आऊं। Yesterday my friend threw a party and he insisted that I attend as well. कल मेरे दोस्त ने एक पार्टी रखी और उसने जिद की कि मैं भी उसकी पार्टी में आऊं, यानी पार्टी को अटेंड करूं। हाउएवर, हालांकि, यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हाउएवर हालांकि, I couldn't go to his party, मैं उसकी पार्टी में नहीं जा सकता था। However I couldn't go to his party, हालांकि मैं उसकी पार्टी में नहीं जा सकता था, because I had an exam in two days, क्योंकि दो दिन में मेरा एग्जाम था। Because I had an exam in two days, क्योंकि दो दिन में मेरा एग्जाम था। And I needed to study, और मुझे पढ़ाई करने की ज़रूरत थी। And I needed to study, और मुझे पढ़ाई करने की ज़रूरत थी। I tried to explain to him that I couldn't come, मैंने उसे समझाने की कोशिश की कि मैं नहीं आ सकता। I tried to explain to him that I couldn't come, यानी मैंने उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश की। एक्सप्लेन का मतलब होता है समझाने से। I tried to explain to him, यानी मैंने उसे समझाने की कोशिश की दैट आई कुडंट कम, कि मैं नहीं आ सकता। But he wasn't willing to listen, लेकिन वो सुनने को तैयार ही नहीं था। जब भी हम कहते हैं ना कि लेकिन वो सुनने को तैयार ही नहीं था, इंग्लिश में बोलेंगे but he wasn't willing to listen, but he wasn't willing to listen, लेकिन वो सुनने को तैयार ही नहीं था। When he insisted too much, जब उसने बहुत ही ज़्यादा जिद की। When he insisted too much, जब उसने बहुत ही ज़्यादा जिद की, I eventually said yes, मैंने आखिर में आके हाँ कर दी। इवेंचुअली का मतलब होता है अंत में, आखिरकार। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि when he insisted too much, जब उसने कुछ ज़्यादा ही जिद की, I eventually said yes, मैंने अंत में आकर यानी आखिर में आकर हाँ कर दी। I had said yes to going to the party, तो आगे बताया जा रहा है कि पार्टी में जाने के लिए मैंने हाँ तो कर दी थी। I had said yes to going to the party, party में जाने के लिए हाँ तो कर दी थी, but now I was sitting and thinking, लेकिन अब मैं बैठा हुआ सोच रहा था। But now I was sitting and thinking, लेकिन अब मैं बैठा हुआ सोच रहा था, whether I should go to the party और नॉट, मुझे पार्टी में जाना चाहिए या नहीं। जब भी इस तरीके का सेंटेंस आता है कुछ करना चाहिए या नहीं, तो हम वेदर का यूज करते हैं, जैसे कि यहाँ पर हुआ है। यहाँ बताया जा रहा है कि but now I was sitting and thinking, लेकिन अब मैं बैठा हुआ सोच रहा था, whether I should go to the party और नॉट, मुझे पार्टी में जाना चाहिए या नहीं। आई न्यू, मैं जानता था, आई न्यू मैं जानता था, if I go to the party, अगर मैं पार्टी में गया, my whole day would be ruined, जो मेरा पूरा दिन है वो बर्बाद हो जाएगा। I knew if I go to the party, मैं जानता था कि अगर मैं पार्टी में गया, my whole day would be ruined, जो मेरा पूरा दिन है वो बर्बाद हो जाएगा।
And I had an exam in two days और दो दिन में मेरा एग्ज़ाम था। And I had an exam in two days और दो दिन में मेरा एग्ज़ाम था। सो I had to study तो मुझे स्टडी भी करनी थी, पढ़ाई भी करनी थी। यहाँ पे बताया जा रहा है कि and I had an exam in two days so I had to study दो दिन में मेरा एग्ज़ाम था तो मुझे पढ़ाई भी करनी थी। इन द एंड यानी अंत में आकर। हम ऐसे कहते हैं इवेंचुअली लेकिन यहाँ पर कहा जा रहा है कि इन द एंड अंत में आकर I decided not to go मैंने ना जाने का फैसला किया। जब भी हम कहते हैं कि मैंने ना जाने का फैसला किया, हम बोलेंगे I decided not to go in the end I decided not to go अंत में आकर मैंने ना जाने का फैसला किया। Because my career is more important to me than our friendship तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि क्योंकि मेरे लिए मेरा करियर दोस्ती से ज़्यादा मायने रखता है। Because my career is more important to me than our friendship क्योंकि मेरे लिए मेरा करियर मेरी दोस्ती से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, यानी कि मायने रखता है। सो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी? ये एक्चुअली इस तरह की वीडियोस हैं, हम हमारे साथ जो रियल में इंसिडेंट होते हैं, है ना, ये अक्सर ऐसा हो लोगों के साथ होता रहता है तो इन्हें इंग्लिश में हम कैसे बोलें, इस तरह की वीडियो से काफ़ी हेल्प मिल जाती है। सो, अगर आप भी इसी तरीके से अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो मैं डेली इस तरह की एक वीडियो अपलोड करता हूँ जहाँ पर हम सिर्फ ऐसे इंसिडेंट लेते हैं जहाँ रियल में कुछ होता हो, मतलब रियल में ऐसा हमारे साथ होता हो या हो सकता है फ्यूचर में, तो उसे इंग्लिश में हम कैसे बोलें। तो अगर आप इस तरह की रेगुलर वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। And thank you so much for watching this video friends.